अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम ऊप के बारे में डिस्कस करेंगे। इसकी असाइनमेंट नंबर 1 आ चुकी है जिसकी ड्यू डेट है 8 नवंबर और 20 इसके मार्क्स हैं जो कि इस वीडियो को देखने के बाद आके कंप्लीट ही आएंगे। इसमें मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा कि किस तरह आपकी असाइनमेंट के नंबर कट हो जाते हैं, किसकी कौन कौन सी गलतियों की वजह से आपके नंबर पूरे नहीं आते। और इसके अलावा कोई भी आपको असाइनमेंट चाहिए हो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पर, मैं आपको असाइनमेंट उसका सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो चलो चलते हैं, हम देखते हैं सबसे पहले कि इसमें आपको जो है UML class diagram develop करनी है, ये सबसे पहले बता दूं। ठीक है, उसके बाद कुछ आपको बताना था कि किस वजह से आपके असाइनमेंट में नंबर कट होते हैं। तो इसमें आपको बताया हुआ है कि किस तरह आपने फाइल सबमिट करवानी है, क्या चीज़ सबमिट करवानी है। आप गलत वे में गलत चीज़ सबमिट करवा देते हो। आपको जब .cpp file मांगी जाए तो आप डॉक्स की फाइल भेज देते हो या जिप भेज देते हो, PDF भेज देते हो, इमेज स्कैन भेज देते हो। ठीक है, इस तरह की चीज़ों से दूर रहना है। जिस तरह की ये देखें इंस्ट्रक्शन में बताया हुआ है, इसी तरह आपने असाइनमेंट सबमिट करवानी है। पहली तो ये मिस्टेक है कि आप इस तरह करवाते हो। नेक्स्ट हम बिना टाइम वेस्ट किए असाइनमेंट की तरफ चलते हैं कि हमारे पास असाइनमेंट क्या आ जाती है। ब्लड बैंक मैनेजमेंट सिस्टम आपने बनाना है जिसमें कि आप ब्लड डोनेट करने वाले का डाटा पूरा सेव करोगे और एडमिन का डाटा सेव करोगे और फंक्शन यूज करोगे, क्या क्या रिलेशन उनके दरमियान यूज करोगे। फिर आपने पेशेंट का डाटा जो है वो सारा सेव करना है। तो ये चीज़ें आपने एंटिटीज डिफाइन करनी है, फिर उसके दरमियान रिलेशन, ये आपने सारा सिनेरियो खुद ही रीड कर लेना है। मैं बेसिकली टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता आपका। मेन ऑब्जेक्ट्स आपके जो आ जाते हैं, एंटिटीज आ जाती हैं, वो है डोनर, पेशेंट और ब्लड इन्वेंट्री और हॉस्पिटल और एडमिन आ जाता है। तो इसमें जो सबसे पहले आ जाता है डोनर, तो डोनर में हमारे पास एट्रीब्यूट आ जाते हैं, donor ID, name, blood type, contact info, donation history, eligibility status और नीचे फंक्शन आ जाते हैं। अब जो भी आप एंटिटी बनाओगे उसमें एट्रीब्यूट जो यूज होंगे, सबसे पहले आपने ऊपर एट्रीब्यूट लिखने, नीचे उसके फंक्शन लिखने हैं। तो मैं आपको डायग्राम भी बनानी सिखाऊंगा। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है पेशेंट का डाटा। पेशेंट में आपने आईडी, नेम, ब्लड ये सारी चीजें लिखनी है और नीचे फंक्शन लिखना है। ये आपने वीडियो पॉज करके देख लेनी है कि क्या क्या डाटा है। ये आपने इसी तरह वर्ड की फाइल में पहले सेव कर लेना है। ब्लड इन्वेंट्री में आ जाता है एट्रीब्यूट आ जाते हैं, inventory ID, blood type, quantity और एक्सपायरेशन डेट आ जाती है और डोनर आईडी आ जाती है और नीचे फंक्शन आ जाते हैं। ठीक है, इसे भी आपने सेव कर लिया। फिर आपके पास हॉस्पिटल का डाटा आ जाता है, hospital ID, name, location, info और उसके फंक्शन आ जाते हैं। नीचे आपने आ जाना है तो admin ID, name, content info और नीचे इसके फंक्शन आ जाते हैं। ये सारी चीज़ें आपने इसी तरह लिखनी है। और नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है इसके रिलेशन के डोनर और ब्लड के दरमियान वन टू मैनी, पेशेंट और ब्लड के साथ मैनी टू वन, और इसके बाद हॉस्पिटल से मैनी टू वन आ जाता है। इसी तरह एडमिन का सारों के साथ वन टू मैनी रिलेशन होगा। इसके बाद अब हम डायग्राम बनानी शुरू करते हैं। तो आपको सॉफ्टवेयर बोर्ड से वंडरशेयर या इसके बाद ऊपर आपको बताए होंगे इंस्ट्रक्शन में कि कौन कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ करने हैं। ऑनलाइन सॉफ्टवेयर जो है, फ्लो चार्ट जो है जिस पे डिज़ाइन होता है, ये ब्लैक डायग्राम भी आप सर्च कर सकते हैं, उस पर मैंने ये राइट किया हुआ है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि सबसे पहले आपने किसी भी जगह पे जाएंगे उस पर शेप सर्च करनी है। ये देखें मोर शेप्स आ रहा है, इधर आपने UML diagram, case diagram search कर लेना है, कुछ भी सर्च कर लेना है। ये देखें सारी डायग्राम आ चुकी है, मैंने पहले ही निकाल ली है। अब हमारे पास ये जो एंटिटी आती है, ये देखें क्लास एंटिटी इसे कहते हैं, ये हमारे पास है क्लास एंटिटी। तो इसे आपने जो है ऐड करना है। तो सबसे पहले इसके ऊपर आपने अपना एंटिटी का नेम डिफाइन करना है। ये देखें डोनर का नाम, डोनर आईडी, नीचे फंक्शन। इसी तरह मैंने सारी चीज़ें जैसे जैसे आपको बताई थी उसी तरह ऐड कर चुका हूँ। ब्लड इन्वेंट्री, ये क्लास डायग्राम की एंटिटी है, ये इस तरह की एंटिटी आपने लगानी है, फिर उसमें डाटा एंटर करना है, ब्लड इन्वेंट्री आईडी और उसके फंक्शन, एडमिन आईडी डाटा और इसके नीचे फंक्शन, नीचे हॉस्पिटल का डाटा और नीचे उसके फंक्शन आ जाते हैं। तो इसी तरह आपने सारी चीज़ें ऐड करनी है। ये हमारे पास 5 चीज़ें आ जाती हैं, 5 एंटिटी हैं तो 5 ही हमारे पास आ जाएंगी। इसमें अब हमने रिलेशन बनाना है वन टू मैनी और मैनी टू वन। ये देखें सबसे पहले इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से नज़र आ सके। पहला हमारे पास जो सिचुएशन थी तो हमारे पास ही डोनर से ब्लड की तरफ वन टू मैनी रिलेशन, ये देखें लिखा हुआ है वन टू ब्लड से डोनर से ब्लड की तरफ, तो हमने बनाना है डोनर से, सॉरी ये कितनी दूर चले गया है, इसको आपने अच्छे से यूज़ करना है वरना ये कहीं ना कहीं घूम जाएगा।
डोनर का ब्लड की तरफ आपने रिलेशन बनाना है, तो इसका सीधा ही रिलेशन इसके साथ बना देता हूँ। वन टू मैनी रिलेशन बन गया। डोनर एक है और ब्लड इन्वेंट्री में काफ़ी ज़्यादा ब्लड की तादाद होती है, काफ़ी बंदों ने डोनेट किया होता है। फिर हमारे पास पेशेंट से ब्लड की तरफ मैनी टू वन, पेशेंट से ब्लड की तरफ मैनी टू वन, ब्लड से पेशेंट की तरफ भेज देते हैं, तो हम ब्लड से पेशेंट की तरफ, ठीक है। इसी तरह हमारे पास आ जाता है हॉस्पिटल ज़्यादा होते हैं, ब्लड इन्वेंट्री एक ही होती है, ठीक है। हाँ, इतने ज़्यादा में एक इतना बड़ा हॉस्पिटल होगा उसमें इन्वेंट्री छोटी सी एक ही होगी, ठीक है। तो इसमें मैनी टू वन बनाना है। अब हमने वन ब्लड होगा और हॉस्पिटल ज़्यादा होंगे, तो इसमें हम ब्लड से हॉस्पिटल की तरफ बना देते हैं one to many relation. Hospital से ब्लड की तरफ, ये देखें इस तरह से आपने रिलेशन बना देना है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है आखिरी, एडमिन जो है वो सारों के साथ वन टू मैनी रिलेशन बनाएगा। एडमिन जो है हर एक के साथ one to many relation, one to many relation, one to many relation donor के साथ। इसी तरह आपने सारी डायग्राम क्रिएट कर लेनी है। फिर इसमें आपने इधर मेंशन भी कर देना है कि ये कौन सा रिलेशन है कौन सा नहीं, वन टू मैनी इस तरह लिख के आपने इसे रिप्रेजेंट भी कर देना है कि वन टू मैनी रिलेशन बन रहा है। तो बेसिकली यहाँ तक ही हमारी असाइनमेंट थी, असाइनमेंट हमारी ख़त्म हो चुकी है। इसके अलावा कोई भी असाइनमेंट आपको चाहिए हो आप मुझे व्हाट्सएप पे अपनी फाइल शेयर कर सकते हैं, मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा या उसकी वीडियो मैं क्रिएट करके अपलोड कर दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video and I will see you next time.